हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Amroha classes में। दोस्तों जैसे कि आपको पता, मास्टर रीजनिंग बुक का पूरा सॉल्यूशन कर रहे हैं। दोस्तों हमारा चैप्टर चला है आयु, ठीक है, जिसके हम एक क्लास कंप्लीट कर चुके हैं दोस्तों, इसकी दूसरी क्लास है। अगर पहली वीडियो आपने नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में आपको वीडियो मिल जाएगी, वहाँ पर जाकर देख सकते हैं दोस्तों, ठीक है। जिसने भी दोस्तों पहली क्लास को अच्छे से देखा है, अच्छे समझा दोस्तों, तो उसको कहीं भी दिक्कत नहीं आने वाली, बहुत आसानी से मैं सभी क्वेश्चन को समझाने वाला हूं दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों इतनी सी रिक्वेस्ट रहेगी, अगर पहली वीडियो हम नहीं देखी है तो पहले उसको देखना, उसके बाद दोस्तों इस वीडियो को देखना, आपका कहीं भी कोई भी डाउट नहीं बचेगा दोस्तों, ठीक है। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों कितने क्वेश्चन तक कंप्लीट कर चुके थे हम? नौ क्वेश्चन हमने कंप्लीट कर लिए थे, ठीक है। आज क्वेश्चन नंबर दस से शुरू करेंगे, क्वेश्चन नंबर टेन से शुरू करेंगे। बहुत आसान क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत आसानी से हम सोल्व करने वाले हैं। जैसे पहले वीडियो में समझे थे बिल्कुल उसी तरीके से सोल्व करेंगे दोस्तों, ठीक है। मैं कहीं भी आपको परेशान नहीं करूंगा, एक ही तरीके से बताता हुआ चल रहा हूं मैं आपको। सभी क्वेश्चन आपने देखा होगा, जैसे मैंने पहली वीडियो में आपको समझाया था उसी तरीके से मैं इस वीडियो में समझाने की कोशिश करूंगा दोस्तों, ठीक है। पहला क्वेश्चन कहता है हमारा, वर्णिका और प्राची की वर्तमान आयु का अनुपात नौ अनुपात ग्यारह है। बारह वर्ष बाद प्राची चौंतीस वर्ष की हो जाएगी। आठ वर्ष पहले वर्णिका कितने वर्ष की थी दोस्तों, ठीक है। इसने बोला आठ वर्ष पहले वर्णिका कितने वर्ष की थी, मतलब पहले वर्णिका की मुझे वर्तमान आयु पता चलनी चाहिए। जैसे मैं आपसे कहूँ आपकी वर्तमान आयु बीस वर्ष है, मैं आपसे कहूँ आपकी आयु आठ वर्ष पहले क्या होगी, तो आप कह दोगे सर हमारी आठ वर्ष पहले आयु होगी बारह वर्ष, ठीक है दोस्तों। तो मतलब कहने का ये है, अगर आपको वर्तमान आयु पता है तो आप कोई सी भी आयु निकाल सकते हैं, आठ वर्ष पहले की, दस वर्ष पहले की, आठ वर्ष बाद की, दस वर्ष बाद की, कभी की भी दोस्तों, ठीक है। तो अब क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं दोस्तों। कैसे बताया था मैंने, वर्णिका और प्राची की वर्तमान आयु का अनुपात नौ अनुपात ग्यारह। मैंने कहा था आपको कैसे लिखना है, मैं वर्णिका को बी से लिख देता हूँ और इसको प्राची को पी से लिख देता हूँ। इनकी वर्तमान आयु का अनुपात दोस्तों कितना दे रखा है, नौ अनुपात ग्यारह। इसी तरीके से कराया था दोस्तों मैंने। और मैंने आपसे एक बात और कही थी, इनके साथ क्या लगा लेना है, एक्स लगा लेना है। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। ये क्या है दोस्तों, इनकी वर्तमान आयु का अनुपात। यहाँ तक तो किसी भी स्टूडेंट को कोई दिक्कत नहीं है। आप कहोगे सर कोई भी दिक्कत नहीं है।
आगे इसने बोला बारह वर्ष बाद प्राची चौंतीस वर्ष की हो जाएगी। इस टाइम प्राची जो है कितने वर्ष की है, ग्यारह एक्स। इसने बोला बारह वर्ष बाद प्राची कितने वर्ष की हो जाएगी, चौंतीस वर्ष की हो जाएगी। दोस्तों इस टाइम कितने की है, ग्यारह एक्स, और इसने बोला बारह वर्ष बाद कितने की हो जाएगी, चौंतीस वर्ष की हो जाएगी। दोस्तों कोई दिक्कत तो नहीं है यहाँ तक किसी भी स्टूडेंट को। जैसे क्वेश्चन में बोला दोस्तों वैसे ही किया है मैंने या नहीं, इतना बताएंगे आप कहोगे सर बिल्कुल वैसे ही किया है। ठीक है, तो दोस्तों मुझे x की वैल्यू चाहिए तो मैं क्या करूँगा, ग्यारह एक्स बराबर चौंतीस में से कितना माइनस करेंगे, ये इधर जाके दोस्तों माइनस में हो जाएगा, जो चौंतीस माइनस बारह हो जाएगा। दोस्तों कितना बचेगा, आप कहोगे सर बाईस बचेगा। कोई दिक्कत नहीं यहाँ तक किसी भी स्टूडेंट को। दोस्तों मैं आपसे x की वैल्यू पूछूं तो कोई भी स्टूडेंट कह देगा x बराबर दो। यहाँ तक कोई दिक्कत किसी स्टूडेंट को नहीं हुई दोस्तों। अब मैं इनकी वर्तमान आयु निकाल सकता हूँ या नहीं, आप कहोगे सर निकाल सकते हो। इसकी वर्तमान आयु कितनी होगी वर्णिका की, नौ दूनी अठारह, क्योंकि x का मान दो है दोस्तों। ठीक है, इसकी कितनी होगी दोस्तों प्राची की, आप कहो सर ग्यारह एक्स थी, x का मान दो है, ग्यारह दूनी बाईस। ये दोस्तों क्या आ गई, इनकी वर्तमान आयु आ गई। ठीक है, वर्णिका की कितनी आ गई अठारह वर्ष और प्राची की कितनी आ गई बाईस वर्ष। ये वर्तमान आयु आ गई दोस्तों। इसने क्या पूछा है, आठ वर्ष पहले वर्णिका कितने वर्ष की थी दोस्तों। इस टाइम कितने की है प्रेजेंट में दोस्तों, वर्तमान में अठारह वर्ष की, और मुझे आठ वर्ष पहले बताना है तो इसमें से आठ में माइनस कर दूंगा तो आंसर मेरा निकल आएगा कितना दोस्तों, दस वर्ष। कितना जाएगा दस वर्ष। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। किसी भी स्टूडेंट को कोई भी दिक्कत दोस्तों समझने में नहीं होनी चाहिए। एक बार में समझ में नहीं आता तो वीडियो को दोबारा ज़रूर देखना दोस्तों, मुझे पूरा विश्वास है आपके समझ में ज़रूर आ जाएगा दोस्तों। ठीक है, कहीं भी कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ठीक है, चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ। दोस्तों अगर कुछ भी चीज़ समझ में नहीं आती तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर जरूर बताना। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ। दोस्तों अगर मैं आपको इन क्वेश्चन को ट्रिक से कराता तो शायद आपको समझ में नहीं आता, एक क्वेश्चन आ जाता फिर दूसरे में अलग तरीका लगाता मैं, दूसरे में ट्रिक फेल हो जाती दोस्तों, हम बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते। तो मैं आपको ऐसा तरीका बताने की कोशिश करता हूँ जिससे आप सभी क्वेश्चन आसानी से बना पाओ दोस्तों। जिसमें ट्रिक की ज़रूरत पड़ेगी दोस्तों मैं उसमें ट्रिक भी आपको ज़रूर बताऊँगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या है दोस्तों? मोनिका और भावना की वर्तमान आयु में क्रम से चार अनुपात तीन का अनुपात है। यदि उनकी आयु में दस वर्ष का अंतर हो तो पंद्रह वर्ष के बाद उनकी आयु का योग क्या होगा दोस्तों? बहुत आसान क्वेश्चन है और दोस्तों इस टाइप का क्वेश्चन हम कर भी चुके हैं, फिर भी मैं आपको करके बता देता हूँ। ठीक है दोस्तों, पहले देखेंगे मोनिका और भावना की वर्तमान आयु। ठीक है, मोनिका और भावना की वर्तमान आयु में कितने का अनुपात है? चार अनुपात तीन। मोनिका को एम से लिख देता हूं मैं, भावना को बी से लिख देता हूं दोस्तों। ठीक है, मोनिका और भावना, अब इनकी आयु का अनुपात आपको दे रखा है कितना? चार अनुपात तीन। आपको पता है मैं किस तरीके से लिखने वाला हूं, इनके साथ एक्स जरूर लगाया करो। ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत किसी भी स्टूडेंट को नहीं होनी चाहिए। ये क्या है, इनकी वर्तमान आयु का अनुपात, और कुछ भी नहीं किया है मैंने, बस ये अनुपात को भी लिखा है। ठीक है, आगे बोला इसने, यदि उनकी आयु में दस वर्ष का अंतर हो, उनकी आयु में कितना अंतर हो? दस वर्ष का अंतर हो। मैं आपसे कहूँ यहाँ कितने का अंतर है इनकी आयु में, आप कहोगे सर एक्स, क्योंकि चार एक्स में से तीन एक्स जाएंगे तो एक एक्स बचेगा, मतलब अंतर कितने का? एक्स का। उसने बोला एक्स का नहीं है, कितने का है? दस वर्ष का। तो एक्स की वैल्यू मुझे मिल गई, कितनी मिल गई? दस मिली या नहीं मिली? आप कहोगे सर बिल्कुल ठीक है, कोई भी दिक्कत यहाँ पर नहीं है। दोस्तों जब एक्स की वैल्यू आ गई तो मोनिका की वर्तमान आयु बता सकता हूँ मैं कितनी हो जाएगी? चार ढाई चालीस। और दोस्तों इसकी भावना की बता सकता हूँ कितनी हो जाएगी? तीन ढाई तीस। दोस्तों ये क्या आ गई इनकी वर्तमान आयु आ गई दोस्तों। ठीक है, मोनिका कितनी आ गई? चालीस वर्ष, और भावना कितनी आ गई? तीस वर्ष। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं थी, आप कहो सर कोई दिक्कत नहीं है। आगे पूछा क्या है इसने, तो इसने कहा है तो पंद्रह वर्ष के बाद उनकी आयु का योग क्या होगा। दोस्तों ये तो इनकी प्रेजेंट है दोस्तों, वर्तमान आयु है, तो पंद्रह वर्ष बाद मोनिका कितने वर्ष की हो जाएगी? आप कहोगे सर कितने की हो जाएगी? आप कहोगे सर पचपन वर्ष की। और दोस्तों भावना कितने की हो जाएगी पंद्रह वर्ष बाद? आप कहोगे सर पैंतालीस वर्ष की। तो दोस्तों पंद्रह वर्ष बाद जो इनकी आयु है उनका क्या पूछा है इसने, उनका योग पूछा है। तो पैंतालीस और पचपन कितने हो गए? आप कहोगे सौ वर्ष। कितने हो गए? सौ वर्ष।
दोस्तों कोई दिक्कत तो नहीं आई किसी भी स्टूडेंट को? ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा या नहीं? Option number C correct answer हो जाएगा या नहीं दोस्तों? काफ़ी इजी क्वेश्चन था, बहुत आसानी से हमने इसको सोल्व कर लिया दोस्तों, ठीक है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर बारह की तरफ। दोस्तों इतनी सी रिक्वेस्ट रहती है, अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करो दोस्तों, ठीक है। आप लोग लाइक नहीं करते हो और ऐसे ही छोड़कर चले जाते हो। क्वेश्चन नंबर बारह दोस्तों, क्वेश्चन नंबर बारह क्या कहता है? बहुत आसान क्वेश्चन है दोस्तों ये भी। पहले क्वेश्चन को पढ़ लिया करो, ठीक है, फिर आप क्वेश्चन खुद बता देता है कि मुझको सोल्व किस तरीके से करना है। इसने बोला जब पिता की वर्तमान आयु पुत्र की वर्तमान आयु में जोड़ दी जाती है तो योग चालीस वर्ष हो जाता है। पाँच वर्ष बाद उनकी कुल आयु कितने वर्ष की होगी? दोस्तों बहुत आसान क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा आसान क्वेश्चन है, ठीक है। इसने बोला है एक पिता है, ठीक है, और एक उसका पुत्र है। जब पिता की वर्तमान आयु पुत्र की वर्तमान आयु में जोड़ दी जाती है तो योग कितना हो जाता है दोस्तों इनका? चालीस वर्ष। कितना हो जाता है? चालीस वर्ष। कोई दिक्कत नहीं है तो क्वेश्चन में खुद दे रखा है दोस्तों, जब पिता की वर्तमान आयु पुत्र की वर्तमान आयु में जोड़ दी जाती है तो योग दोनों का कितना हो जाता है? चालीस वर्ष। कोई दिक्कत नहीं है। तो इसने कहा है पाँच वर्ष बाद उनकी कुल आयु कितने वर्ष की होगी। दोस्तों प्रेजेंट में इन दोनों की आयु का जो कितना चालीस वर्ष, तो इसने कहा पाँच वर्ष बाद, पाँच वर्ष बाद उनकी कुल आयु कितने वर्ष की होगी। मुझे बताओ पाँच वर्ष बाद जो है दोस्तों, पाँच तो ये बड़ा होगा, पाँच वर्ष तो इसका पुत्र बड़ा होगा, तो पाँच ही इसका पिता बड़ा होगा। पाँच वर्ष बाद बतानी है ना, तो कितना योग बढ़ जाएगा आपको सर? पाँच वर्ष ये बढ़ेगा और पाँच ये बढ़ेगा तो चालीस वर्ष कितनी हो जाएगी फिर बढ़कर पाँच वर्ष बाद, क्योंकि दोनों की पाँच पाँच वर्ष बढ़ी हैं दोस्तों, तो कितना बढ़ गई? दस वर्ष बढ़ गई दोस्तों, तो कितना हो जाएगा पाँच वर्ष बाद योग? आप कहोगे सर पचास वर्ष। कितना हो जाएगा? पचास वर्ष। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। किसी भी स्टूडेंट को कोई दिक्कत इसमें नहीं होनी चाहिए दोस्तों। कोई दिक्कत तो नहीं हुई ना आपको सर? कोई भी दिक्कत नहीं हुई, क्योंकि इसने यहाँ पर देखोगे योग दोनों का दोस्तों, वर्तमान आयु का योग जो है इनका पिता और पुत्र का कितना है? आप कहोगे सर चालीस वर्ष। अब इसने कहा है पाँच वर्ष बाद योग कितना हो जाएगा, तो मुझे बताओ पाँच वर्ष तो पिता बड़ा होगा और पाँच वर्ष पुत्र बड़ा होगा पाँच वर्ष बाद, तो टोटल कितना योग बढ़ जाएगा? आप कहोगे सर दस वर्ष, तो कितना हो जाएगी पाँच वर्ष बाद उनका योग? आप कहोगे सर पचास वर्ष। और कुछ भी तो नहीं था इसमें, और कुछ भी नहीं था दोस्तों, ठीक है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की तरफ। दोस्तों क्वेश्चन नंबर तेरह देखेंगे आप, काफ़ी इजी क्वेश्चन है और इसको आप ऑप्शन से बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। क्या बोला है क्वेश्चन में, यदि छः वर्ष बाद प्रदीप की आयु वर्तमान आयु की चार गुनी हो जाएगी तो उसकी वर्तमान आयु क्या है? दोस्तों कुछ भी नहीं है, देखते ही लगा सकते हो इसको, पर फिर भी मैं आपको पहले गलत ऑप्शन उठा के बताता हूँ, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन को ऑप्शन से ही कर सकते हैं हम बहुत आसानी से। पहले मैं आपको गलत ऑप्शन करके दिखाता हूँ, कभी आप कहो सर आपको तो पता था। मैंने मान लिया दोस्तों पहले ऑप्शन उठाया बी, ठीक है। मैंने मान लिया उसकी वर्तमान आयु कितनी है, तीन वर्ष है, ठीक है। अब मैं कंडीशन सेटिस्फाइड कराऊंगा, क्या कंडीशन सेटिस्फाइड कर रही है? अगर कंडीशन सेटिस्फाई हो जाती है दोस्तों तो मेरा आंसर तीन वर्ष होगा, अन्यथा नहीं होगा दोस्तों, ठीक है। मैंने क्या मान लिया, वर्तमान आयु कितनी है, उसने पूछा था उसकी वर्तमान आयु क्या है। मैंने मान लिया बी ऑप्शन को उठा लिया, उसकी वर्तमान आयु मैंने मान ली तीन वर्ष है, ठीक है। अब इसने बोला था यदि छः वर्ष बाद प्रदीप की आयु वर्तमान आयु की चार गुनी हो जाएगी, तो मुझे बताओ छः वर्ष बाद कितने की हो जाएगी, ये कितनी हो जाएगी, नौ वर्ष। क्या वर्तमान आयु की ये चार गुनी हो रही है? आपको सर नहीं, तीन गुनी हो रही है दोस्तों। तो मेरा आंसर ये नहीं होगा, आप बता सकते हैं बहुत आसानी से, ठीक है। अब मैं आपको ऑप्शन नंबर ए उठा के दिखाता हूँ। मैंने मान लिया उसकी वर्तमान आयु कितनी है, दो वर्ष, ठीक है। यदि छः वर्ष बाद प्रदीप की आयु वर्तमान आयु की चार गुनी हो जाएगी, तो मैं बताओ छः वर्ष बाद, छः वर्ष बाद कितनी हो जाएगी आयु, आठ वर्ष। तो क्या ये वर्तमान आयु की चार गुनी है? आप कह दोगे सर वर्तमान आयु की चार गुनी है। तो दोस्तों हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। किसी भी स्टूडेंट को कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह की तरफ। दोस्तों अगर कोई भी दिक्कत हो रही है, कोई भी क्वेरी है, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर जरूर बताना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौदह की तरफ चलते हैं।
दोस्तों काफ़ी इजी क्वेश्चन है ये भी और बहुत आसानी से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। देखो कुछ भी नहीं है, अगर आप माइंड बिल्कुल आपका ठीक काम कर रहा है, अगर आप सोचने की क्षमता रखते हो, क्वेश्चन को समझने की क्षमता रखते हो, तो कुछ भी आपको याद नहीं करना। क्वेश्चन में खुद सब कुछ दिया होता है, बस आपको पेन चलाना होता है और आंसर बताना होता है दोस्तों, ठीक है। जैसे ये क्वेश्चन है, आप देखो इसको, क्वेश्चन पढ़ो आप। इसने बोला लकी एवं सुमन की वर्तमान आयु का योग 35 वर्ष है। आपने इतना पढ़ा, फिर आपने पढ़ा 5 वर्ष बाद उनकी आयु में चार अनुपात पाँच का अनुपात होगा, उन दोनों की वर्तमान आयु में कितना अंतर है। सबसे पहले काम क्या है आपको, इसने बोला है उन दोनों की वर्तमान आयु में कितना अंतर है, मतलब पहले मुझे वर्तमान आयु पता होनी चाहिए ना उनकी, जब भी तो अंतर बताऊंगा मैं उनका। आपको सर बिल्कुल ठीक है। तो आप यहाँ पर बताओ इसने जो अनुपात दे रखा है ये कब का है और योग जो दे रखा है ये क्या है। तो आपने कहा सर वर्तमान आयु का तो योग दे रखा है इसने, ठीक है। इसने बोला 5 वर्ष बाद उनकी आयु में चार अनुपात पाँच का अनुपात है। दोस्तों किसमें, लकी है एक और एक सुमन है, ध्यान से सुनना, एक लकी है और एक सुमन है। 5 वर्ष बाद उनकी आयु में कितना अनुपात है, चार अनुपात पाँच। अब क्या करना है आपको सर एक्स लगाना है। ये कब की है, आप कहो सर ये 5 वर्ष बाद की आयु का अनुपात है। सामने दिख रहा है आपको क्वेश्चन में या नहीं, आप कहो सर बिल्कुल ठीक है। आपने यहाँ देखा वर्तमान आयु का योग दे रखा मुझे, तो वर्तमान आयु में इसको बना सकता हूँ क्योंकि 5 वर्ष बाद की आयु का अनुपात है। अगर मैं इसमें से 5 माइनस कर दूँ, 5 माइनस कर दूँ तो ये वर्तमान आयु का अनुपात हो गया या नहीं, मुझको इतना बताएं आप, वर्तमान आयु का अनुपात हो गया या नहीं, इतना बता दो दोस्तों, बस क्वेश्चन सॉल्व हो गया, ठीक है। कोई दिक्कत तो नहीं है किसी भी स्टूडेंट को। इस टाइम किसका अनुपात है ये, फोर एक्स माइनस फाइव बट्टे फाइव एक्स माइनस फाइव, किसका अनुपात है ये आपको सर वर्तमान आयु का, ठीक है। कोई भी दिक्कत तो नहीं है आपको सर, कोई दिक्कत नहीं है। दोस्तों इसने क्या करा था, वर्तमान आयु का योग दे रखा था इसने 35 वर्ष, वर्तमान आयु का योग कितना दे रखा है 35 वर्ष। तो मैं यहाँ ऐसे ही करूँगा, वर्तमान आयु का इनको दोनों क्या कर दूंगा दोस्तों, इनका क्या कर दूंगा, योग कर दूंगा। जब इनका योग कर दूंगा तो आप खुद बताओ मुझे, जब इन दोनों को मैं जोड़ दूंगा तो कितना हो जाएगा मेरा, कितना हो जाएगा दोस्तों, आप कहो सर नाइन एक्स माइनस के टेन बराबर इन दोनों का योग कितना दे रखा है आप कहोगे सर पैंतीस वर्ष। यहाँ तक बताओ कोई दिक्कत तो नहीं किसी भी स्टूडेंट को, कोई दिक्कत तो नहीं है। अभी मैंने इनकी वर्तमान आयु को जोड़ा है वो बराबर क्या दे रखा था, पैंतीस वर्ष दे रखा था। दोस्तों नाइन एक्स बराबर कितना हो जाएगा, माइनस टेन उधर जाएगा फोर्टी फाइव हो जाएगा। तो दोस्तों एक्स की वैल्यू आप बता सकते हो कितनी आ जाएगी, आप कहोगे सर फाइव। एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, फाइव आ गई। दोस्तों कितनी आ गई, फाइव आ गई। तो कोई दिक्कत नहीं है, एक्स की वैल्यू आ गई तो समझो वर्तमान आयु आ गई दोस्तों, ठीक है। तो वर्तमान आयु निकाल सकते हो आप इनकी। लकी की वर्तमान आयु कितनी हो जाएगी, एक्स की जगह पाँच रखेंगे, यहाँ पाँच रखेंगे, यहाँ पाँच रखेंगे, तो पाँच चौक बीस माइनस पाँच कितनी हो जाएगी, कितनी हो जाएगी आपको सर पंद्रह, ठीक है। अब नीचे वाले में रखोगे एक्स की वैल्यू पाँच पंजे पच्चीस, यहाँ रखोगे पाँच पंजे पच्चीस माइनस पाँच बीस। ये क्या आ गया दोस्तों, इनकी वर्तमान आयु का अनुपात आ गया, ठीक है। क्या आ गया, इनकी वर्तमान आयु का अनुपात आ गया, ठीक है। इन दोनों की वर्तमान आयु में कितना अंतर है, इसने मुझे अंतर है। लकी की वर्तमान आयु कितनी है, पंद्रह वर्ष, और सुमन की कितनी है, बीस। तो अंतर कितना हो गया इन दोनों में, आपका हो गया सर पाँच वर्ष का। कितना हो गया, पाँच वर्ष का। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत आसान क्वेश्चन था दोस्तों, कुछ भी नहीं है अगर आप समझ रहे हो तो दोस्तों, ठीक है। अगर आप समझ रहे हो तो इन क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है दोस्तों, कुछ भी जिसे कहते हैं, बस आपको पेन चलाना है और क्वेश्चन देखना है दोस्तों। आपको विद इन सेकेंड, मैं मानता हूँ पाँच सेकेंड से ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा आप क्वेश्चन को अगर समझ लेते हो अच्छे से तब दोस्तों, ठीक है। क्योंकि इतनी बड़ी कैलकुलेशन होती नहीं है जो हम ज़्यादा टाइम ले, एकदम आंसर निकल आता है देखते ही क्वेश्चन को, ठीक है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह की तरफ। दोस्तों यहाँ तक तो क्लियर था ना, अगर नहीं दोस्तों तो एक बार और वीडियो को देखना, आपको सारा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। मुझे नहीं लगता कि मुझे दोबारा समझाने की ज़रूरत पड़नी चाहिए दोस्तों, क्योंकि मैं पहली ही बार में कोशिश करता हूँ कि बच्चे के दिमाग में फीड कर दूँ। दोस्तों चलते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह की तरफ। बस ध्यान रखा करो मैं बोल क्या रहा हूँ, लिख क्या रहा हूँ दोस्तों, ठीक है। अगर इस पर ध्यान रखोगे ना आप तो कहीं भी मार नहीं खाओगे। इसने क्वेश्चन को पढ़ा, स्वाति और चिंकी की आयु का अनुपात इतना है दोस्तों। स्वाति और चिंकी की आयु का अनुपात कितना है, तीन अनुपात एक। आप सबसे पहले जो करते हैं आप उसको लिखोगे। ऐसे स्वाति लिख देता हूँ मैं, चिंकी को सी से लिख देता हूँ। इनकी आयु का अनुपात कितना दे रखा है, तीन और एक, तो मैं थ्री एक्स लिख देता हूँ और एक को एक्स लिख देता हूँ। यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है अभी तक दोस्तों। क्या लिखा है मैंने, इनकी वर्तमान आयु का अनुपात लिखा है और कुछ भी नहीं लिखा दोस्तों।
इसने बोला है यदि छः वर्ष बाद यह अनुपात नौ अनुपात पाँच हो जाएगा, छः वर्ष बाद यह अनुपात कितना हो जाएगा, नौ अनुपात पाँच हो जाएगा, तो चिंकी की वर्तमान आयु कितनी है? दोस्तों इस टाइम चिंकी की वर्तमान आयु कितनी है, एक्स। तो मतलब मुझे एक्स का मान निकालना है, ये तो आपको क्लियर है क्योंकि इनकी वर्तमान आयु का अनुपात आपको दे रखा है। स्वाति कितनी है, थ्री एक्स, और चिंकी कितनी है, एक्स। और कुछ नहीं दोस्तों, चलते हैं क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। इसने बोला यदि छः वर्ष बाद, दोस्तों छः वर्ष बाद, छः वर्ष बाद अनुपात कितना हो गया, नौ अनुपात पाँच। कोई दिक्कत तो नहीं है यहाँ तक, कोई भी दिक्कत दोस्तों नहीं है। आप पहली वीडियो देखो मेरी तो आप इसको सॉल्व कर सकते हो। आगे क्या करना है दोस्तों, तिरछी गुणा करनी है, इसकी इधर करनी है और इसकी इधर करनी है। जो आप, मैं मानता हूँ पाँचवीं क्लास में बच्चा सीख लेता है, ठीक है, चौथी पाँचवीं क्लास में बच्चा इनको सीख लेता है। तो मैं x का मान यहाँ से निकाल सकता हूँ, बस इसको सोल्व भी करना है, ठीक है। तो पाँच की इधर मल्टीप्लाई करी, पाँच तिया पंद्रह एक्स प्लस पाँच छंग तीस बराबर नाइन एक्स प्लस के फिफ्टी फोर। दोस्तों यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है ना किसी को भी। आगे हम x का मान निकाल सकते हैं, नाइन एक्स इधर आके माइनस का हो जाएगा, कितना बचेगा सिक्स एक्स, और तीस उधर जाके माइनस हो जाएगा चौवन में से कितना बच जाएगा चौबीस। एक्स बराबर कितना आ गया चार। दोस्तों बस क्या पूछा था, चिंकी की वर्तमान आयु कितनी है। चिंकी की वर्तमान आयु कितनी थी, क्योंकि वर्तमान आयु का अनुपात इनका ये था, तो चिंकी की कितनी थी एक्स, एक्स का ही मान मैंने निकाल दिया दोस्तों, तो कितनी आ गई ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर हो गया या नहीं? आप कहोगे सर बिल्कुल ठीक है। स्वाति की पूछता तो कितनी हो जाती, आप कहोगे सर तीन से चार को गुणा कर दो, चार तिया बारह, क्योंकि स्वाति की वर्तमान आयु कितनी थी थ्री एक्स, एक्स का मान कितना है चार, तो चार तिया बारह। स्वाति की वर्तमान आयु कितनी आ जाती दोस्तों बारह वर्ष। कोई दिक्कत किसी भी स्टूडेंट को नहीं होनी चाहिए दोस्तों, ठीक है। चिंकी कितनी आ गई दोस्तों चार वर्ष। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह की तरफ। दोस्तों क्वेश्चन नंबर सोलह भी काफ़ी इजी क्वेश्चन है और बहुत आसानी से हम इसको करने वाले हैं, ठीक है। बिल्कुल सेम उसी की तरह जैसे अभी क्वेश्चन किया है, कुछ भी अंतर नहीं है, आप आसानी से बता सकते हो दोस्तों, बट फिर भी मैं आपको करा देता हूँ। इसने बोला राम और श्याम की आयु में इतने का अनुपात है दोस्तों, एक राम है और एक श्याम है, इनकी वर्तमान आयु में कितना अनुपात है? तीन अनुपात एक। तो मैं अभी लिख देता हूँ थ्री एक्स। कोई दिक्कत यहाँ तक तो नहीं है दोस्तों, अभी पीछे किया था बिल्कुल। ये क्या है दोस्तों, इनकी वर्तमान आयु का अनुपात है, ठीक है। आगे क्या बोला है, यदि पंद्रह वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात दो अनुपात एक हो दोस्तों, पंद्रह वर्ष बाद, पंद्रह वर्ष बाद इनकी आयु का अनुपात दो अनुपात एक, ठीक है। कोई दिक्कत यहाँ तक किसी भी स्टूडेंट को नहीं होनी चाहिए, बस इनकी तिरछी गुणा करनी है दोस्तों। अब तो सोल्व आप कर ही सकते हो, ये मैं आपको पिछली क्वेश्चन में भी बता चुका हूँ, ठीक है। करेंगे इनको सोल्व तो बहुत आसानी से कर लेंगे। क्या करेंगे दोस्तों, थ्री एक्स प्लस पंद्रह बराबर टू एक्स प्लस के तीस। दोस्तों जब इसको आप सोल्व करोगे टू एक्स इधर आएगा और पंद्रह उधर जाएगा दोस्तों, एक्स बराबर कितना हो जाएगा पंद्रह। एक्स की वैल्यू आपने निकाल ली तो अब आपको कहीं भी दिक्कत कोई भी नहीं होनी चाहिए दोस्तों, ठीक है। क्योंकि अब क्या बताना है हमें, तो राम और श्याम की वर्तमान आयु है। राम और श्याम की वर्तमान आयु कितनी थी आपको सर थ्री एक्स और एक्स। राम की कितनी थी वर्तमान आयु थ्री एक्स, तो तीन की गुणा पंद्रह से करेंगे कितनी हो जाएगी राम की पैंतालीस, ठीक है दोस्तों। और श्याम की कितनी थी एक्स, एक्स का मान तो आपको पता ही है कितनी पंद्रह, तो दोनों की आयु कितनी आ गई कि पैंतालीस की पंद्रह, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर हो गया। कोई भी दिक्कत किसी भी स्टूडेंट को नहीं होनी चाहिए, काफ़ी इजी क्वेश्चन था दोस्तों, ठीक है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह की तरफ, और ये लास्ट क्वेश्चन होगा दोस्तों, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सत्रह दोस्तों काफ़ी इजी क्वेश्चन है ये भी, इसका आंसर आप खुद से भी बता सकते हो दोस्तों, ठीक है। तो ये क्वेश्चन मैं आपके लिए देता हूँ, एक क्वेश्चन मैंने पिछली वीडियो में दिया था, दो ही स्टूडेंट ने उसका आंसर बताया था दोस्तों। ये भी क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क के लिए दे देता हूँ, या दोस्तों चलो करा ही देता हूँ क्योंकि आप करते नहीं हो घर से, मुझे पता है, ठीक है। तो मैं इसको भी करा ही देता हूँ और दो चार मिनट लग जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, पर आपको समझ में आना चाहिए, ठीक है। इसने बोला गंगा सिंह और राजवती की वर्तमान आयु का अनुपात छः अनुपात सात है। दोस्तों क्या बोला है, गंगा सिंह, तो गंगा सिंह को किससे लिख देता हूँ, जी से लिख देता हूँ, और राजवती को आर से लिख देता हूँ, ठीक है।
वर्तमान आयु का अनुपात कितना है, छः अनुपात सात, तो छः एक्स बटे सात एक्स। दोस्तों यहाँ तक तो किसी भी स्टूडेंट को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ये क्या है, इनकी वर्तमान आयु का अनुपात है, ठीक है। यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है। वर्तमान आयु का क्या है, ये अनुपात है, अच्छे से समझ लो। आगे बोला है आठ वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात क्रम से इतना होगा। आठ वर्ष बाद दोस्तों, तो अभी पिछला क्वेश्चन करा था, आठ वर्ष बाद अनुपात कितना हो जाएगा, आठ बटे नौ हो जाएगा। तो बारह वर्ष बाद उनकी आयु का क्रम से अनुपात क्या होगा, ठीक है। तो वर्तमान आयु निकालेंगे, फिर उनमें बारह जोड़ देंगे, फिर अनुपात बता देंगे दोस्तों, ठीक है। अब इसको सोल्व आप कर सकते हैं दोस्तों, सोल्व कर लेना, मैं आपको डायरेक्ट ही कर दूं क्या दोस्तों, फिर भी करके बता देता हूँ। नौ छंग चौवन एक्स प्लस बहत्तर बराबर छप्पन एक्स प्लस के सिक्सटी फोर। दोस्तों यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। तो इसको सोल्व करेंगे, टू एक्स बराबर कितना आ जाएगा एट, एक्स बराबर कितना आ जाएगा फोर, एक्स बराबर कितना आ गया फोर आ गया। आप सोल्व तो कर सकते हो, इतने बच्चे भी नहीं हो दोस्तों, कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो, ठीक है। एक्स का मान फोर आ गया। अब मुझे क्या करना है, तो इसने बोला बारह वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात क्रम से होगा। तो पहले मैं इनकी वर्तमान आयु निकाल लेता हूँ, ठीक है। वर्तमान आयु कितनी थी, एक की छः एक्स थी और एक की सात एक्स थी दोस्तों, ठीक है। तो ये कितनी हो गई, छः चौक चौबीस, और ये कितनी होगी सात चौक अट्ठाईस। ये इनकी वर्तमान आयु आ गई दोस्तों। इसने क्या पूछा था, बारह वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात क्रम से होगा दोस्तों। तो बारह इसमें जोड़ेंगे और बारह इसमें जोड़ेंगे दोस्तों। अब आप अनुपात निकाल सकते हो, क्योंकि ऊपर कितना जाएगा जोड़कर, ऊपर कितना हो जाएगा, ऊपर हो जाएगा छत्तीस, मैं यहाँ को लिख देता हूँ, और नीचे कितना हो जाएगा दोस्तों चालीस। अब इसको चार से काट देना, चार से काटोगे चार नम छत्तीस और चार ढाई चालीस, नौ अनुपात दस आ जाएगा दोस्तों। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत किसी भी स्टूडेंट को दोस्तों नहीं होनी चाहिए कि दोस्तों स्क्रीन रिकॉर्ड करके मुझको वीडियो बनानी पड़ती है, तो इसलिए इस तरीके से ही मैं समझा पाता हूँ, क्योंकि इतना स्पेस यहाँ पर होता नहीं है दोस्तों, ठीक है। और आप लोग साथ नहीं देते बिल्कुल भी, तो इसलिए दोस्तों अभी ऐसे ही काम चलाना पड़ेगा। तो दोस्तों आपसे एक ही रिक्वेस्ट रहेगी, अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।